अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? आज की वीडियो में मैं आपके साथ वॉशिंग सोडा और बेकिंग सोडा का डिफरेंस क्लियर करूंगी और ये बताऊंगी कि इनको हम अपने घर में सफाई के लिए और किन किन मकासद के लिए यूज़ कर सकते हैं अपनी डेली रूटीन में। मेरी जो लास्ट वीडियो थी उसमें मैंने क्रेमिक्स की क्लीनिंग की थी वॉशिंग सोडा से। मैंने आपके सामने वॉशिंग सोडा को मिक्स भी किया था और बनाकर भी आपको दिखाया था। तो बहुत सारे क्वेश्चंस आए मेरे पास कि ये वॉशिंग सोडा आपने किन किन चीज़ों को मिलाकर बनाया है और ये हमें कहाँ से मिलेगा। ये सारी चीज़ें मैं आपके साथ क्लियर करूँगी और डिफरेंस भी इन दोनों का बताऊँगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे ये वॉशिंग सोडा बोलकर बाज़ार से मैंने लिया है। ये मार्केट में इजीली अवेलेबल होता है। जहाँ से आप अपना सर्फ और डिटर्जेंट वगैरह ख़रीदते हैं वहाँ से आप वॉशिंग सोडा बोलकर ये इस तरह से एक पैकेट ले सकते हैं। ये रेडी टू यूज़ भी मिलता है, जो जस्ट आप पैकिंग में लाएं और यूज़ कर लें, और इस तरह से भी मिलता है। ये थोड़ा लो प्राइस होता है, इसे ख़ुद मिक्स करना पड़ता है। ये मैंने भी एक पैकेट लिया है, ये हाफ़ के जी का पैकेट है और इसके अंदर दो चीज़ें हैं। एक ये ब्लैक कलर का छोटा सा शापर है और एक वाइट कलर का पाउडर है। ये जो ब्लैक कलर है ये इसको सर्फ का तेल भी बोलते हैं और काला तेल भी बोलते हैं, और ये साथ में पाउडर है। इन दोनों को हम मिक्स करेंगे तो फिर वॉशिंग सोडा बनेगा। यानी ये इसका फार्मूला है, इसको मिक्स हमने खुद करना है। ये देखिए यहाँ पे इसके अंदर एक बोल के अंदर मैं ये पाउडर ऐड करूँगी पहले। ये अकेला पाउडर यूज़ नहीं होता, इन दोनों को जब हम मिक्स करेंगे तो ही यूज़ कर सकते हैं। और लेकिन जो काले तेल वाला पैकेट है उसको हम अकेला भी यूज़ कर सकते हैं, बर्तनों की वॉशिंग के लिए और स्क्रबिंग के लिए, उसको हम क्लीनिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं। लेकिन ये पाउडर जो है ये उस वक्त ही एक्टिव होगा जब हम इसके साथ काला तेल मिक्स करेंगे। ये देखिए मैंने इसको एक बोल में ऐड कर लिया है। आपको ग्लव्स पहनने पड़ेंगे क्योंकि इस जब आप मिक्स करेंगे तो इसमें से गैसेस खारिज होती हैं जो कि आपकी स्किन के लिए डेंजरस हो सकती हैं। अब इसके अंदर यही वाला काला तेल या सर्फ का तेल जिसको बोलते हैं ये हम मिक्स कर देंगे। ये जितना आप ख़रीदेंगे उस हिसाब से उसके अंदर पैकिंग में ही मौजूद होता है। इसको आपको अलग से दोनों चीज़ों को लेने की ज़रूरत नहीं, ये इसी तरह से रेडी इन्वेलप्स पड़े होते हैं, हाफ़ के जी, के जी या जितना भी आप लेना चाहें उसके अंदर ये दोनों चीज़ें होंगी, सर्फ का तेल और पाउडर। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। चम्मच यूज़ करेंगे, कोशिश करें कि हाथ कम से कम ही यूज़ हों। इसमें जो होता है कास्टिक सोडा, उसकी मिकदार काफ़ी ज़्यादा होती है और ये बहुत ही ज़्यादा निखार देता है। कलर, कपड़ों का कलर जो है वो इससे ख़राब हो सकता है क्योंकि इसमें कास्टिक सोडा की मिकदार बहुत ज़्यादा होती है। इसको जस्ट सफाई के लिए ही हम यूज़ करते हैं। अगर कपड़े वॉश करेंगे तो कपड़ों का कलर ख़राब हो सकता है।
बाज़ार में जो भी सर्फ अवेलेबल होता है उसकी बेस जो होती है वो कास्टिक सोडा ही होती है, लेकिन इसमें कास्टिक सोडा ज़्यादा मिकदार में होता है। इस तरह से मलने के बाद अब हम हाथों से भी इसको इस तरह से मसलेंगे क्योंकि मिक्स हो चुका है और ये थोड़ा ठंडा भी हो चुका है। दोनों चीज़ों को जब हम मिक्स करते हैं तो ये एक्टिव होकर गर्म हो जाती हैं। गैसेस निकलने के बाद आप इस तरह से इसको मल लें ताकि इसमें गुठलियाँ और लम्स ना रहें। अब ये वॉशिंग सोडा हमारा रेडी है। हम इसको मुख्तलिफ़ तरह से अपने घरों में यूज़ कर सकते हैं। इसको आप किसी भी जार में, बड़ी बॉटल में या प्लास्टिक के कैन में डाल के रख सकते हैं। हमारे यहाँ आमतौर पर जो क्लीनिंग होती है उसमें इसको चारपाइयाँ वगैरह वॉश करने के लिए भी यूज़ कर लेते हैं। जो सूत की बनी हुई चारपाइयाँ होती हैं उसके लिए ये देखिए इस तरह की जो चारपाइयाँ होती हैं घरों में मुसलसल इस्तेमाल से जब ये मैली हो जाती हैं तो इस तरह के इस तरफ से bakingsoda से यानी ये बहुत ही अच्छी वॉश होती हैं wahingsoda से। और ये जो हमारी रोज़मर्रा की बेडशीट्स होती हैं, देसी कंबल जिन्हें हम खेस बोलते हैं, वो इसे बड़े अच्छे वॉश होते हैं। और वाइट कपड़ों की धुलाई के लिए, वाइट सूती कपड़े जो होते हैं उनकी धुलाई के लिए भी इनको अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। स्टील के और सिल्वर के बर्तनों में बहुत ज़्यादा शाइन आ जाती है इसके साथ। और मेरी लास्ट वीडियो में आपने जैसे देखा होगा कि मैंने ये फ्लश, मोड और सिंक वगैरह की क्लीनिंग के लिए आपको यही सजेस्ट किया था कि इससे बहुत ही अच्छी ज़बरदस्त शाइन आती है इन चीज़ों में। तो आप इन तमाम चीज़ों की सफाई के लिए ये wahingsoda जो है वो यूज़ कर सकते हैं। और अब दूसरी चीज़ की तरफ आते हैं, ये है bakingsoda। मेरी अक्सर वीडियोस में आपने देखा होगा कि मैं सफाई के लिए bakingsoda काफ़ी ज़्यादा यूज़ करती हूँ। ये bakingsoda वही है जो हम खाने में भी यूज़ करते हैं। खाने के लिए मुख्तलिफ़ चीज़ों के लिए हम इसको यूज़ करते हैं और उसके साथ साथ जो सफाई है उसमें विनीगर के साथ यानी सिरके के साथ इसको मिक्स करके बहुत सारी चीज़ों में हम यूज़ कर सकते हैं। बड़ी ही अच्छी डीप क्लीनिंग इससे कर सकते हैं हम। और जो हमारे किचन में यूज़ होता है वो यही bakingsoda होता है। इसको सोडा बाई कार्बोनेट भी बोलते हैं। आमतौर पर किचन में हम पकौड़ों में इसको यूज़ करते हैं। दो तीन चुटकी पकौड़ों में डाल दें तो पकौड़े बड़े अच्छे नरम और फूले हुए बनते हैं। इसके अलावा चनों को गलाने के लिए जब चने भिगोते हैं तो उसमें ये डाल देते हैं और बाद में वॉश करके उसको बॉयल कर लेते हैं तो चने बहुत ही अच्छे गलते हैं। इसके अलावा मैंने अपनी एक वीडियो में आपके साथ शेयर किया था, इसको विनेगर के साथ मिक्स किया था। दोनों चीज़ों को सेम क्वांटिटी में ले लेते हैं। जितना आप bakingsoda लेंगे उतना ही विनेगर लेंगे और फिर उनको मिक्स करके अच्छी सी पेस्ट बना लेंगे। मैंने थ्री थ्री टेबल स्पून लेकर तो इनको मिक्स किया था इस तरह से।
और फिर किसी भी स्क्रबर के ऊपर लगाकर हम अपने वॉशरूम की टाइल्स और मार्बल के फ्लोर को और जहाँ भी आपको स्टेन्स नज़र आए, आप स्टेन्स को इसके साथ रिमूव कर सकते हैं। जो दाग धब्बे और हार्ड वाटर के स्टेन्स पड़ जाते हैं, वो बहुत ही इजीली इसके साथ रिमूव हो जाते हैं। पंद्रह से बीस मिनट के लिए छोड़ दें और उसके बाद सिंपल वॉश कर लें तो बड़ी ही ज़बरदस्त शाइन आती है। उम्मीद है आज की वीडियो यूज़फुल होगी आपके लिए। दुआओं में याद रखिएगा, लाइक करें। अल्लाह हाफ़िज़।